हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की गणित की प्रश्नावली 4.2 का। यदि आपने इससे पिछले वाला वीडियो नहीं देखा है तो गाइस जाके उसको जल्द से जल्द देखें। वो वीडियो देखने के बाद आपको जो द्विघात समीकरण बनाना आसान हो जाएगा और जिससे आज की प्रश्नावली आसान लगने लगेगी। तो गाइस यदि आप चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और एक बात और, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज की लेक्चर क्या रहने वाली है। आज का प्रश्नावली 4.2 में आपसे पहला कह रहा है कि निम्न समीकरणों का जो है गुणनखंड विधि से आपको क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो दोस्तों हम आपको एक बात बता देते हैं कि जो गुणनखंड ज्ञात करना है, यदि आपको जरा सा भी नहीं आता, बेसिक चीजें भी नहीं आती गुणनखंड कैसे किया जाता है, गुणनखंड कैसे ज्ञात किया जाता है, तो आप कक्षा 9 की क्लास में जो है गुणनखंड आसान तरीके से निकालना सिखाया गया है, उस वीडियो में जाके आप गुणनखंड निकालना सीख लीजिएगा। यदि आपको आते हैं तो आइए यहाँ पर हम लोग लगाते हैं कि गुणनखंड कैसे किया जाता है। सब तो भाई जाइए देखते हैं हम लोग प्रश्नावली 4.2 का पहला सवाल आपसे क्या कह रहा है। देखिएगा, कह रहा है कि इसका आपको गुणनखंड करना है। तो गुणनखंड करने का आप तरीका जानते हो दोस्तों। वो गुणनखंड करने का तरीका क्या होता है कि 10 का गुणा इधर वाले पद से करते हैं, यहाँ कुछ भी नहीं रहता तो हम लोग क्या मान लेते हैं, 1 मान लेते हैं। तो यहाँ क्या मान लिया जाता है, 1 मान लिया जाता है। अब आप ध्यान से समझिएगा कि 10 का गुणा इस 1 से करोगे तो जब 10 का गुणा आप 1 से करते हो तो 10 एक के कितना हो जाता है, 10 हो जाता है। दोस्तों कितना हो जाता है, 10 हो जाता है। फिर उसके बाद हमको इस 10 का ऐसा खंड ढूंढना रहता है कि जिसका गुणा करने पर और जिसको जोड़ा जाए या घटाया जाए मुझे 3 आना चाहिए। तो ध्यान से देखो, इसका जब आप दोस्तों गुणनखंड करोगे तो इसे 5 गुणित 2 लिखोगे, इसका गुणनखंड करोगे तो 10 गुणे 1 लिखोगे। अब इस इन दोनों खंडों के सिवाय ऐसा कोई खंड आपके पास नहीं है जो 10 का गुणनखंड होगा। तो देखिएगा, यदि आप इस 10 और 1 जोड़ोगे, 10 और 1 घटाओगे तो भी आपका 3 नहीं आने वाला है। पर इसे आप देख पा रहे होंगे 5 में से 2 घटाओगे तो 3 आएगा, 5 में से 2 घटाओगे तो 3 आएगा, अर्थात ये वाला खंड हम लोगों के इस काम में आने वाला है। पर मुझे माइनस तीन चाहिए, तो माइनस तीन लाने के लिए माइनस पांच में से प्लस दो को जोड़ना होगा तो मुझे माइनस तीन मिल जाएगा। तो आसान तरीके से यानी कहना चाहे तो इस माइनस तीन एक्स को हम लिख सकते हैं माइनस पांच एक्स फिर प्लस दो एक्स, और ये आपका माइनस दस है इक्वल टू जीरो, और ये आपका पहला पद है।
अब दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आपका x कॉमन है तो बचा क्या, x माइनस पांच बचा, और दोनों में इधर क्या कॉमन है दोस्तों, दो बचा कॉमन है, तो यहाँ x बच गया, दो से भाग देंगे तो पांच बच गया, बराबर क्या हो गया, जीरो। अब दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आप देख पा रहे होंगे कि x माइनस पांच दोनों में कॉमन है, तो बचा क्या, x ये वाला प्लस दो बच गया इक्वल टू जीरो। एक बार ये वाला पद जीरो के बराबर करेंगे तो x माइनस पांच बराबर जीरो और एक बार x प्लस दो बराबर जीरो, अर्थात एक बार ये जीरो के इक्वल और एक बार ये, ये माइनस पांच बराबर उधर जाएगा तो आपको पता होना चाहिए कि कोई भी संख्या ऋण वाली बराबर उधर जाती है तो प्लस हो जाती है, तो x बराबर कितना मिल गया, पांच मिल गया, और उसके बाद प्लस दो उधर की तरफ चला जाएगा तो x बराबर माइनस दो हो जाएगा। तो ये जो दो ठो मूल हैं इस समीकरण का, जो दो ठो मूल हैं वो क्या है, पांच और माइनस दो है। इस प्रकार आपका ये पहला सवाल क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। फिर अब हम बातें करते हैं सेकेंड पार्ट की। सेकेंड पार्ट आपसे क्या पूछना चाह रहा है, देखिएगा, कर रहा है कि इसका आपको गुणनखंड करना है। सबसे पहले छह का गुणा दो से करोगे तो छह गुणे दो करोगे तो भाई बारह आएगा, छह दूनी कितना हो जाएगा बारह, छह और दो का गुणा कर दिए। अब मुझे ऐसा कुछ गुणनखंड उसका ढूंढना है कि जिसको जोड़ने या घटाने से केवल एक प्राप्त हो। तो इस बारह को आप लिख सकते हो चार गुणे तीन, चार तिहाई बारह, फिर उसके बाद छह गुणे दो, छह दूनी बारह, फिर बारह गुणे एक यानी बारह के बारह। अब आपको ऐसे खंडों का जरूरत है जिसको जोड़ने या घटाने पर मुझे एक प्राप्त हो और उनका गुणा करे तो बारह प्राप्त हो। तो देखिए चार तिहाई बारह और चार में से जब तीन घटा दोगे केवल एक बचेगा। तो ये जोड़ा मिल रहा है ना, चार तिहाई बारह, चार में से तीन घटा दिए एक, दोनों शर्त फॉलो कर रहा है कि दोनों का गुणा कर रहे हैं तो भी बारह आ रहा है, दोनों को घटा दे रहे हैं तो एक मिल जा रहा है। बहुत सही। तो अर्थात इस यक्स को हम लिख सकते हैं चार एक्स माइनस तीन एक्स और दोनों का गुणा करेंगे तो मुझे बारह एक्स मिल जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, अब ये आपका पद उतर जाएगा दो एक्स स्क्वायर और इधर भी ये माइनस छह उतर जाएंगे बराबर जीरो। अब दोनों में देखिए कॉमन क्या है, एक तो दो एक के दो, दो दूनी चार, दो से भी भाग जा रहा और एक्स तो साथ में कॉमन है ही है, तो भाई दो एक्स कॉमन हो जाएगा तो यहाँ एक एक्स बच जाएगा और यहाँ जब दो से भाग दोगे तो दो आ जाएगा। ठीक, अब उसके बाद आप देख पा रहे होंगे कि दोनों में माइनस कॉमन है, दोनों में क्या कॉमन है, माइनस कॉमन है और साथ में तीन कॉमन है, तो माइनस तीन बाहर होगा तो यहाँ एक्स बचेगा और ये माइनस पहले से ही बाहर है, तीन दूनी छह, एक्स प्लस दो इक्वल टू जीरो।
अब दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में आपका x प्लस टू कॉमन है, तो आपके पास बचता क्या है, बचा है दो एक्स माइनस तीन इक्वल टू जीरो। क्या है, इक्वल टू क्या है भाई, जीरो है। अब एक बार ये वाला पद जीरो के बराबर करेंगे तो x प्लस दो बराबर जीरो, और एक बार ये वाला पद जीरो के बराबर करेंगे तो दो एक्स माइनस तीन बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। अब उसके बाद प्लस दो उधर जाएगा, प्लस दो बराबर उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये माइनस दो हो जाएगा, यानी x की वैल्यू कितनी मिल गई, माइनस दो प्राप्त हो गई। फिर उसके बाद यदि हम माइनस तीन को बराबर उधर लेके जाएं तो माइनस वाला क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये दो को इधर की तरफ ले जाएंगे तो ये दो गुना में है, उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, x बराबर हो गए तीन बटे दो। तो इस प्रकार इसके जो दो मूल है वो मूल आपको क्या मिल जाते हैं, एक तो मूल माइनस दो है, एक मूल क्या है आपका माइनस दो है, और दूसरा क्या है तीन बटे दो है। तो इस प्रकार दोस्तों आपका दूसरा सवाल भी क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अब हम लोग चलते हैं थर्ड नंबर की तरफ। थर्ड नंबर आपसे क्या कर रहा है, कोई बात नहीं, थोड़ा सा सवाल को मिला लिया जाता है, क्या आपके यही सवाल है, तो भाई सवाल थोड़ा सा मिसप्रिंट है, सवाल देखने के बाद ही पता चल जाता है कि गलत लिखा गया सही लिखा गया। तो आइए हम उसको सुधार करते हैं। सवाल आपके बुक में है अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस कितना है यहाँ सात एक्स, देखिएगा प्लस सात एक्स है। फिर उसके बाद साथ में है प्लस पांच करड़ी में दो इक्वल टू जीरो। तो गाइज आप लोगों के मन में जैसे ही अंडर रूट दिखाई पड़ता है वैसे आप लोगों को बहुत बड़ी डर लगने लगता है, ऐसा लगता है कि जैसे आपने सवाल ही नहीं कुछ और देख लिया है। अरे यार दोस्तों ऐसी कोई बात नहीं है, करड़ी हो अंडर रूट हो काई चाहे जो भी हो, सब सवाले हर एक सवाल के जैसा होता है। आइए देखते हैं कैसे होता है। देखो बात क्या है कि सबसे पहले हमारा पहला स्टेप होता है इन दोनों का मल्टीप्लाई करना। तो चलो इन दोनों का मल्टीप्लाई ही कर लेते हैं, पांच करड़ी दो और मल्टीप्लाई करड़ी में दो, ये वाला करड़ी में दो यहां से लिया गया और ये दोनों वहां से आए। भाई साहब इन दोनों का आप गुणा करोगे तो दो दूनी चार होता है और वो चार जब वर्ग से बाहर आता है, अंडर रूट से बाहर आता है, दो हो जाता है। अर्थात पांच दूनी, देखिए ये पांच हो गए, चलिए थोड़ा लंबा ही होगा कोई दिक्कत नहीं, ये चार हो गए ना। अब चार से जब ये बाहर आएगा तो इसका वर्गमूल हो जाएगा दो, पांच दूनी दस, यानी मिला जुला के इन दोनों का मल्टीप्लाई करने पर आपको दस प्राप्त होने हो रहा है। देख रहे हैं नहीं देख रहे हैं? अब दस का गुणनखंड मुझे ऐसा करना है कि जिसको जोड़ने या घटाने पे सात प्राप्त हो और गुणा करने पे दस प्राप्त हो। तो देखो ये दस का गुणनखंड करोगे तो पांच गुणे दो भी आएगा और दस गुणे एक भी आएगा, पर मुझे सात चाहिए तो पांच और दो को प्लस कर दे तो सात आ जाएगा, यानी ये मेरा काम का है। तो अर्थात इस सात एक्स के स्थान पे दोस्तों पांच एक्स और प्लस दो एक्स रख देंगे और बाकी सेम टू सेम हम लोग उतार लेंगे हर एक स्टेप को इधर से भी।
चलिए अब आप देख पा रहे होंगे कि दोनों में मुझे उभयनिष्ठ ढूंढना है, दोनों में कॉमन ढूंढना है। तो दोनों में आप देखिए यहाँ भी एक एक्स है, यहाँ भी एक एक्स है, अर्थात एक्स तो दोनों में कॉमन हो गया। तो यहाँ पर आपका बचा अंडर रूट दो एक्स बचा है और प्लस यहाँ से एक्स बाहर हो चुका है तो प्लस पांच बचा है। आगे देखिएगा, अब आगे आप में क्या कॉमन है, आपको पता है ना कि इस दो को जो है हम लोग क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट दो, क्योंकि अभी नहीं यही तो हमने प्राप्त किया, दो को अंडर रूट चार लिख सकते हैं, अंडर रूट चार को अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट दो रख सकते हैं। तो आप देखिए अब यहां से मुझे एक अंडर रूट दो यहाँ है, एक अंडर रूट दो यहाँ है, तो ये एक चीज आपका क्या हो जा रहा है, कॉमन हो जा रहा है, अंडर रूट दो कॉमन हो जा रहा है। तो बचा क्या, एक अंडर रूट दो एक्स बचा, एक अंडर रूट दो एक्स बचा है और प्लस यहाँ से अंडर रूट बाहर है तो क्या बचा है, पांच बचा है बराबर जीरो। तो दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन है अंडर रूट दो एक्स प्लस पांच, ये डबल जगह दिखाई पड़ रहा है तो एक जगह लिख दिए गए आपके। फिर उसके बाद बचा क्या भाई, एक्स प्लस करड़ी में दो बराबर जीरो। अब हम करेंगे क्या कि सबसे पहले ए वाला पद जीरो के इक्वल करेंगे और ये वाला पद भी जीरो के क्या कर दिया जाएगा, इक्वल कर देते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, आपका अंडर रूट दो x plus five equal to zero, फिर इधर एक्स प्लस करड़ी में टू इक्वल टू जीरो। एक बार क्या करते हैं, अब आपको पता है प्लस वाली संख्याएं उधर जाएंगी तो माइनस होंगी, माइनस वाली संख्याएं उधर जाएंगी तो प्लस हो जाएंगी। तो ये प्लस पांच जब बराबर उधर जाएगा तो आपको ये प्लस पांच उधर जाएगा तो माइनस पांच होगा, और ये अंडर रूट दो गुणा में है तो इधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा माइनस पांच बटे करड़ी में दो। तो ये आपका पहला मूल प्राप्त होता है x की वैल्यू के रूप में, और ये करड़ी दो बराबर उधर जाएगा तो x बराबर माइनस करड़ी में दो आ जाएगा, ये दूसरा मूल प्राप्त हो जाता है। जो आपके मूल हैं वो मूल है माइनस पांच बटे करड़ी में दो। ध्यान से देखिएगा, ऐसे आपको एग्जाम में लिखना रहता है दोस्तों, माइनस पांच करड़ी में दो और फिर माइनस करड़ी में दो, ये आपके दो मूल प्राप्त हो जाते हैं। इस प्रकार आपका फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों पार्ट आपका समाप्त हो जाता है। इसमें दो पार्ट और दिए गए हैं दोस्तों, उनको भी हम लोग देख लेते हैं कि वो आपसे क्या कहना चाह रहा है। तो चलिए इसको हम लोग मूव करते हैं, फिर आपका जो है चौथा और पांचवा पार्ट देखेंगे। आपको समझ में आ रहा होगा। तो दोस्तों वीडियो को अगर लाइक नहीं किए होगे तो लाइक कीजिएगा, क्योंकि आप ही लोगों के लिए काफी ज्यादा मेहनत किया जाता है। तो चलिए, तो दोस्तों आपका जो पहले का चौथा पार्ट है वो इस प्रकार है, दिखाई पड़ रहा है, करा दो x square minus x plus एक बटे आठ इक्वल टू जीरो।
तो ये अपने व्यापक रूप में नहीं है। व्यापक रूप होता है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, अर्थात बटे उटे नहीं होने चाहिए। साफ बातों में बात कर लिया जाए तो बटे नहीं होना चाहिए। और बटे हटाने के लिए हम लोग तो पहले से ही एक्सपर्ट है, बटे को हटाने में पहले से ही एक्सपर्ट हो गए हो आप लोग कि भाई आठ का गुना इधर से कर दो, आठ दूनी क्या होता है सोलह एक्स स्क्वायर, फिर आठ का गुणा आप यहाँ कर दो माइनस आठ एक्स, बाकी ये ऊपर वाला पद सेम टू सेम उतार लो, आठ अपना विदाई बढ़िया बिस्तर बात के चले जाएंगे जहां से आए रहेंगे। अरे कहाँ जाएंगे, यहाँ आ गए ना। अब देखिए सोलह का गुणा एक से करोगे तो पुराना जैसा सवाल हो गया, सोलह एकन्नम सोलह। अब भाई साहब सोलह का गुणनखंड ऐसा करो कि मुझे आठ चाहिए, चलो सोलह का गुणनखंड करते हैं, काफी ज्यादा, दो अट्ठे सोलह होता है, फिर उसके बाद चार चौके सोलह होता है, फिर सोलह इक्के सोलह होता है, होता है ना, इतना गुणनखंड होता है इसका। अब आप देखिए मुझे केवल माइनस आठ चाहिए, माइनस एक तरह के लिए भूल जाते हैं, मुझे क्या चाहिए, आठ चाहिए। इन दोनों को जोड़ने या घटाने पे तो मिलने वाला नहीं है, मिलेगा किससे, इससे। चार चार क्या मिलता है, आठ मिलता है, पर माइनस आठ चाहिए तो माइनस लाने के लिए आपको दोस्तों ये पता होना चाहिए कि माइनस माइनस जोड़ा जाए तो माइनस मिल जाएगा मुझे। अर्थात इस आठ एक्स के स्थान पे हम आसानी से उपयोग में ला सकते हैं माइनस चार एक्स और माइनस चार एक्स, और ये आपका प्लस एक उतार लिया जाता है इक्वल टू जीरो, और ये सोलह एक्स स्क्वायर भी साथ में आप लिख दीजिएगा। फिर उसके बाद अब देखिए दोनों में आप पे, आपके पास कॉमन क्या है, देखिए चार से यहाँ भी भाग जा रहा है, चार से यहाँ भी भाग जा रहा है, एक्स और एक्स दोनों में तो कॉमन है ही है, अर्थात दोनों में चार एक्स कॉमन है। अब जब चार एक्स से भाग दोगे तो यहाँ चार एक्स ही बचेगा, एक एक्स कैंसिल हो जाएगा और चार चौके सोलह हो जाएगा। फिर यहाँ से तो ये दोनों भाई बाहर आ गए हैं, तो यहाँ कुछ नहीं बचा, जहां कोई नहीं होता वहां एक हो जाता है। अब देखिए सबसे पहले आप माइनस कॉमन ले लोगे, माइनस आगे की तरफ है, तो यहाँ पर देखिए दोनों में क्या कॉमन है, ना तो यहाँ चार है, ना तो यहाँ यहाँ चार है, यहाँ नहीं है, यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स नहीं, दोनों में कुछ नहीं कॉमन, तो एक कॉमन हो जाएगा। तो ये माइनस यहाँ से कॉमन हुआ तो माइनस ये हट जाएगा, तो ये प्लस हो जाएगा। पर यहाँ प्लस नहीं है, जहां प्लस नहीं है वहां से माइनस निकालोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, एक हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। अब दोनों कोष्टक में देखिए चार एक्स माइनस वन और चार एक्स माइनस वन कॉमन है, तो आप जैसे ही चार एक्स माइनस वन कॉमन लोगे तो आपके पास बचेगा क्या, चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो। एक बार ये वाला जीरो के इक्वल करेंगे, एक बार ये वाला जीरो के इक्वल करेंगे, तो चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो और एक बार चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो। तो देखिए माइनस एक उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस एक हो जाएगा, और चार बटे में हो जाएंगे तो एक्स बराबर एक बटे चार, एक मूल आपको ये मिल गया। फिर उसके बाद यही सेम टू प्रोसेस यहाँ भी करोगे क्योंकि वही डिजिट है, बराबर एक एक्स बराबर आपका हो गया एक बटे चार, यानी जो दोनों मूल थे दोनों मूल सेम ही प्राप्त हुए हैं, एक बटे चार और एक बटे चार, ये हो गए आपके दोनों मूल। फिर उसके बाद अब हम बातें करते हैं आपका पांचवें नंबर का इस पहले क्वेश्चन का लास्ट पार्ट कह रहा है कि आप इनका गुणनखंड कीजिए। तो 100 का गुणा एक से करोगे तो 100 गुने एक बराबर 100 हो जाएगा। अब 100 का मुझे ऐसा फैक्टर ढूंढना है जिससे कि मुझे गुणा करने पे 100 प्राप्त हो, जोड़ने घटाने पे मुझे 20 प्राप्त हो। तो चलिए देखते हैं 100 का गुणनखंड करते हैं भाई। देखिए 25 चौके 100 होता है और शायद 25 चौके कितना हो जाता है, 100 हो जाता है। फिर उसके बाद 10 दहम्मा 100 होता है, 20 पंचे 100 होता है, तमाम प्रकार के गुणनखंड मिलेंगे। तो हम लोग का तो काम हो चुका है। देखिए यदि 10 और 10 को जोड़ दोगे तो 10 10 क्या हो जाएंगे, 20 हो जाएंगे, और 10 10 का गुणा कर दिया जा रहा है, 100 भी आ जा रहा है। अर्थात यहाँ पर हम उपयोग में ला सकते हैं माइनस दस एक्स और माइनस दस एक्स, दोनों को जोड़ोगे तो माइनस बीस एक्स मिल जाएगा, और प्लस यहाँ कितना है, एक है, इक्वल टू जीरो, और ये आपका सौ एक्स स्क्वायर। अब दोनों में कॉमन क्या है, दस दहमा सौ, दस इक्के दस, यानी दोनों में आपके दस एक्स कॉमन है। अब जैसे ही यहाँ से दस एक्स कॉमन लोगे तो यहाँ दस एक्स बचेगा और यहाँ माइनस एक बचेगा। ठीक, दोनों की बातें समझ में आ रही है। अब यहाँ देखिए कुछ भी नहीं कॉमन, जहाँ कोई नहीं कॉमन होता वहां एक और माइनस तो बाहर की हो तो ये माइनस वाला तो प्लस हो जाएगा, फिर बचा अब ये चारा अगला वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, इसके साथ अन्याय हो जाता है, बराबर जीरो। दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आपके दस एक्स माइनस एक कॉमन है। अगले में बचा क्या है, दस एक्स माइनस एक, ठीक, इक्वल टू जीरो। एक बार ये वाला टर्म उठा के जीरो के बराबर कर दो, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो। एक बार ये वाला टर्म, ये वाले कोष्टक का टर्म आप कर दो जीरो के बराबर, माइनस एक उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस एक हो जाएगा, दस गुना में इधर जाएगा तो बटे में हो जाएगा एक्स बराबर एक बटे दस, तो एक मूल आपको ये मिल जाता है। फिर उसके बाद आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये वाला भी वही करोगे तो सेम टू सेम प्रोसेस हो जाएगा, दस एक्स बराबर एक, एक्स बराबर एक बटे दस। तो आपके जो दोनों मूल है वो आपके यही हो गए कि जो मूल है दोनों समान हो गए हैं, एक बटे दस और एक बटे दस प्राप्त होते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपका पहले का चौथा पार्ट और पांचवा पार्ट यहाँ पर समाप्त होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो, और यदि आपको समझ में आ गया तो आप अपने नोट्स में अपने मन से उतार सकते हो। आई होप कि आज की जो वीडियो है आपको जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरे प्रश्नावली के साथ। तब तक के लिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। वीडियो थोड़ा सा छोटा रह गया, कोई बात नहीं दोस्तों। तो thank you all dear student. जय हिंद, जय भारत।